हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel tool info 1232 पर। कैसे हैं आप? जैसे कि आप जानते हैं, हम आपके लिए नए नए प्रोडक्ट और नए नए वीडियोस आपके लिए लेके आते हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट, तकरीबन 250 के करीब हमने प्रोडक्ट आपको ऑलरेडी बता चुके हैं और बहुत सारा आपका प्यार भी मिला है और बहुत बढ़िया तरीके से आप उसको एक्सप्लोर भी करते हैं, उसके लिए मैं आपको thank you कहूँगा। और आज जो हमारा प्रोडक्ट है वो हमारा चेनसो है और एक चेनसो लेके नहीं आए हैं हम लोग, तीन चेनसो अलग अलग प्रकार के लेके आए हैं। एक जो चेनसो है वो हमारे पास इलेक्ट्रिक से चलने वाला है, एक चेनसो हमारे पास जो है वो पेट्रोल से चलने वाला है। और अभी तक आपने YouTube के ऊपर ऐसा चेनसो नहीं देखा होगा कि जो बैटरी से चलेगा। तो इसके अंदर हम एक प्रोडक्ट जो लेके आए हैं, मिनी ELECTRIC CHAIN SAW जो बैटरी से चलने वाला है। ये तीनों तीन का मैं आपको रिव्यू बताऊंगा और पूरी डिटेल UNBOXING करके कैसे इसका काम होगा, कैसे ये काम करता है, डिटेल वाइज प्रोडक्ट को पूरा एक्सप्लोर करके बताऊंगा। अभी तक जिन व्यूअर्स ने हमारे चैनल को, जो अभी नए आ रहे हैं हमारे चैनल पे, नए व्यूअर्स हैं हमारे, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले प्लीज, और हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने ग्रुप में शेयर भी करें। और अगर आप हमें ज़्यादा हेल्प करना चाहते हैं तो हमारा जो स्पेशल thanks का जो बटन है उस पर भी जाके आप क्लिक कर सकते हैं और हमें आप हेल्प कर सकते हैं, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए नए नए वीडियो लेके आए और आपको भरपूर जानकारी मिलती रहे। तो उम्मीद करता हूं कि आप सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमारे पास तीन प्रकार के चेनसो है। एक तो हमारा इलेक्ट्रिक से चलने वाला वायर वाला चेनसो है, एक पेट्रोल से चलने वाला चेनसो है जो 58 सीसी का है, और इसका हम लोगों ने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुके हैं जो मैं ऊपर आई बटन के अंदर आपको बता रहा हूं और नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैं पूरी डिटेल डाल दूंगा। आज का जो हमारा फोकस है और मेन जो हमारा प्रोडक्ट है वो हमारा बैटरी ऑपरेटेड CHAIN SAW रहेगा, कि जो बैटरी से ऑपरेट होने वाला। बहुत से व्यूअर्स ने कमेंट किया था कि हमें घर के लिए चाहिए, तो उनके लिए ये स्पेशल हम लेके आए हैं। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का चेनसो मिल जाएगा आपको। KING TOOLS SURAT के ऊपर ये पूरा चेनसो आपको मिलने वाला है। ऑल ओवर इंडिया के अंदर हम डिलीवरी भी कर रहे हैं। हमारी वेबसाइट भी हम लोगों ने एक नई लॉन्च की है, उसका लिंक वगैरह भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि वेबसाइट पे विजिट करके जो भी प्रोडक्ट आपको खरीदना है उस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करके आप वो प्रोडक्ट का भाव वगैरह सब उसके अंदर लिखा हुआ है, आपको स्क्रीनशॉट लेके हमारे मोबाइल नंबर पर आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको आगे का डिटेल भी मिल जाएगा और आपको कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा और बहुत ही फास्ट तरीके से आपको डिलीवरी भी मिल जाएगा। ऑल ओवर इंडिया के अंदर आपको डिलीवरी मिलेगा। पेटीएम, आपका गूगल पे और सारे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड हम लोग एक्सेप्ट करते हैं, तो सारी डिटेल आपको नीचे मिलने वाली है। चलिए, यहाँ पर हमारे पास बॉक्स के अंदर एक CHAIN SAW का पूरा एक इंजन मिल जाएगा, मशीन मोटर मिल जाएगी और 15,000 mAh की आपको इसके अंदर दो बैटरी मिलने वाली है, 1+1, दो बैटरी आपको 15,000 mAh की मिलने वाली है। 68 वोल्ट है इसके अंदर, 68 वोल्टेज की ये बैटरी है। और एक आपको चार्जर मिलेगा बड़ा वाला, जिसके अंदर ये डॉक होगा और ये पूरा काम करेगा, ऐसे ये चार्जिंग में डॉक हो जाएगा। और एक इसकी प्लेट मिल जाएगी। ये हमारे पास 12 इंची की इसके अंदर चेन लगने वाली है। अब मैं आपको कंपेयर करके बता दूं, यहाँ पर हमारे पास 16 इंची का जो प्लेट है, 16 इंची का CHAIN SAW है, उसके अंदर ये 12 इंची का CHAIN SAW देखो यहाँ पर लग जाएगा। तो ये 12 इंची लिखा हुआ है और ये 16 इंची यहाँ पर हो गया। तो ये 16 इंची वाला भी मैं आपको बता दूंगा। इसका यूजर मेन्यू है, डिटेल है उसके अंदर, इसका हैंडल है और ये हमारी चेन है जिसको हम फिटिंग करेंगे। और फिटिंग करने के लिए हमारे पास पाना भी एक डेलीगेटेड दिया हुआ है। तो फटाफट हम बॉक्स को हटा देते हैं यहाँ से और आगे की हमारी जो प्रक्रिया है फिटिंग करने की हम उसको शुरू कर देते हैं।
तो दोस्तों मशीन का हमने इंस्टॉलेशन शुरू कर दिया है। ये चेन हम इसको सीधी कर रहे हैं। मशीन का जो आगे वाला जो हिस्सा है वो भी हमने इसको लगा दिया है। थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा, एक बार आपका जो नट वगैरह और नीचे की जो ठेसी है वो सही से प्लेट के ऊपर बैठ गई तो आप बहुत ही आसानी से इसको ऑपरेट भी कर पाएंगे। और इसका एक जो मैं ऊपर घुमा रहा हूँ ये जो स्विच है बहुत ही इसका कॉम्पैक्ट यूज़ है। और ये मशीन को आपको फिर चेन टाइट करने के लिए बस ये नॉब का, ऊपर वाले नॉब का आपको इस्तेमाल करना रहेगा। और ये नट को हम टाइट कर देंगे, जो इसके अंदर हमें सामान मिला है उसी और उसी पाने से हम इसको टाइट करेंगे। एक्सटर्नल कोई पाना हमको यूज़ नहीं करना है। और बहुत ही आसान तरीके से फिटिंग भी हो जाएगा। अगर आपका इसके काम नहीं है तो आप इसको साइड पर भी रख सकते हैं। ये हैंडल भी पड़ा है इसका। और चेन को आपको एक बार घुमा के देख लेना है कि सही से फिटिंग हुआ है कि नहीं हुआ है, वो भी आप बहुत अच्छे से इसमें देख सकते हैं। बैटरी निकाल के काम करिएगा दोस्तों। मैं हर एक हमारे व्यूअर से एक ही बात कहूँगा, सेफ्टी फर्स्ट है। बैटरी निकाल के काम करिएगा क्योंकि ये स्विच दबेगी तो मशीन चालू हो जाएगा। वैसे इसमें सेफ्टी स्विच दिया हुआ है, फिर भी आप ध्यान रखिएगा। और ये हमने बैटरी लगा दी है और लगाने के बाद तुरंत ही देखिए हमारा रेडी टू गो, तुरंत हम इसको चालू करेंगे और हमारा CHAIN SAW शुरू हो गया है। हाँ, बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। और ये हम हैंडल लगा रहे हैं इसका, और हैंडल के अंदर भी स्क्रू लगा रहे हैं, वो भी स्क्रू भी जो फिट करेंगे वो इसके अंदर दिया हुआ है, उसी पाने से फिट कर रहे हैं हम। और देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से कॉम्पैक्ट एकदम CHAIN SAW हमारा फिटिंग हो गया और ये हमारा CHAIN SAW ऑपरेट होना शुरू हो गया।
अब वो तब उठा लो, हो गया बराबर चालू कंप्लीट। तो दोस्तों आपने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड के अंदर पूरा मशीन का जो इंस्टॉलेशन है वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। और देखने वाली खास बात है, मैंने सिर्फ ये एक टूल का इसके अंदर उपयोग किया है।
जिसके अंदर पीछे पेचिया है और आगे एक नट है। यही वाली नट से आपका पूरा मशीन ऑपरेट होगा और पूरा मशीन खुल भी जाएगा और फिटिंग भी हो जाएगा। मेंटेनेंस में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और वैसे भी इसमें कोई मेंटेनेंस आने वाला ही नहीं है, क्योंकि इसमें दो बैटरियां हैं। और ये जो प्रोडक्ट है ये खास माफ इंडिया का प्रोडक्ट है, यहाँ पर लिखा हुआ है माफ इंडिया। तो बहुत ही अभी ये रिलायबल और अच्छी क्वालिटी का इसका प्रोडक्ट आ रहा है माफ इंडिया के। इसको जो मशीन का आप देख पा रहे हैं, इतना कॉम्पैक्ट मशीन है ये। यहाँ पर बैटरी है, यहाँ पर इसकी मोटर है और दिखने में मोटर छोटी है, मगर क्या है कि बैटरी के वोल्टेज के हिसाब से मोटर का पावर बहुत ज्यादा है। जैसे हमारे DRIll MACHINE और कटर मशीन के होता है कि दिखता बहुत छोटा है, मगर उसके आरपीएम, उसका पावर टॉर्क इतना ज्यादा होता है कि हमारा काम आसान हो जाता है। उसी तरीके से ये 68 वॉट की जो मोटर है और ये ऑपरेट करती है 60 वॉट की बैटरी से। इसको मैं एक बार आपको चालू करके बता देता हूँ। यहाँ से इसका नॉर्मल CHAIN SAW की तरह यहाँ पर इसका ऑयल भरना है आपको, और ऑयल को निकालने के लिए यहाँ पर पुश बटन दिया हुआ है इंजेक्शन की तरह, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपका ऑयल जो होगा वो चेन पे आ जाएगा। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मैंने अंदर ऑयल डाला नहीं है, तो एक्सटर्नल से मेरे पास से जो ऑयल है वो मैं इसके अंदर लगा देता हूँ कि जिससे ये स्मूथनेस इसकी बनी रहे और आपको थोड़ा आइडिया आ जाए कि कैसे चलेगा। मैं आपको इसको चालू करके भी बताने वाला हूँ ये पूरा प्रोडक्ट।
अगर आपका ये ऑयल की टंकी वगैरह कभी आगे पीछे भी हो जाती है तो कोई दिक्कत की टेंशन वाली बात नहीं।
आप अपने प्रोडक्ट के अंदर बाहर से भी इस तरीके से ऑयल डाल सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। अब मैं इसको आपको एक बार ऑन करके बता देता हूँ। यहाँ से इसकी सेफ्टी स्विच दी हुई है, इसको आप प्रेस करेंगे तभी ये चालू होगा। देखिए 1 2 3।
इसको आप जितना टाइट करेंगे उतना ये काम देगा, उतना आपका आगे का काम आसान हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही ज्यादा पावर है इसके अंदर और ये आपको आवाज भी आ रही होगी। मोटर की भी, ये जो पीछे की बैटरी है इसकी भी बहुत ज्यादा कैपेसिटी है। 2 घंटे तक, 2 से 2.5 घंटे तक आपको, अगर आप मैं अभी कंटिन्यूस इसको चालू करूं तो ये 2 घंटे तक पूरा मोटर, इसके पहले मैंने ट्राई करके देख लिया है, 2 घंटे तक ये इसने जवाब दिया है। 2 घंटा तो आप लोग भी चलाने वाले नहीं है, मशीन को भी ब्रेक मिलेगा, आप भी धीरे धीरे काम करेंगे। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, देख सकते हैं आप। ये सारे प्रोडक्ट आपको किंग टूल सूरत के ऊपर मिल जाएंगे। मैंने आपको पूरा हमारी वेबसाइट का पूरा डिटेल भी आपको बता दिया है, आप वहां पर भी जाके वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। इसके बाद हमारा आ रहा है मकुटी का इलेक्ट्रिक CHAIN SAW. भाई देखने में ये बहुत ही हैवी क्वालिटी लग रहा है और इसके अंदर भी वही सारी सिस्टम है जो उसके अंदर दी हुई है। जो आपका जो चेन को टाइट करने के लिए जो सिस्टम दी हुई है वो यहीं से दी हुई है, देख सकते हैं आप।
और यहाँ से तो पूरा ये जो एक आपको कंपैरिजन के तौर पे यहाँ पर बता दूं कि ये इसके अंदर हमने फिटिंग के टाइम पे दो नटें लगाई थी, इसके अंदर वो नटें भी नहीं आती। इसके अंदर एक बड़ा सा चक्का दिया हुआ है, ये चक्के को आप जैसे ही खोलेंगे तो ये पूरा ये लूज हो जाएगा। देखिए अभी ये हिल रहा है, इसको आप टाइट करेंगे तो ये टाइट भी हो जाएगा। और इसका जो ऑयल का फिलर है वो यहाँ पर आप इससे यहाँ से ऑयल भी आप डाल सकेंगे। इसका ऑयल का टैंक भी बड़ा है क्योंकि ये मशीन भी बड़ा है। यहाँ से आप ऑयल डालेंगे और ऑयल को इंजेक्ट करने के लिए आपको
ऑटो पे हो गया ये।
ऑटो पे, ये ऑटो है, यहाँ से आप ऊपर से भी प्रेस करेंगे अपने आप भी धीरे धीरे ऑयल जाता रहेगा। तो जैसे कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था, हमारे पास आज 3 प्रोडक्ट होने वाले हैं और 3 प्रोडक्ट का हम आज ओपनिंग करने वाले हैं। उसी की रेंज में हमारे पास 58 सीसी का ये प्रो कट का CHAIN SAW है पूरा। ये इसका कैटलॉग आ गया, इसका हैंडल आ गया, और ये सब हैवी मॉडल है भाई। भाई ये देख लो आप, इसके अंदर ब्रेक वगैरह सारी चीज इसके अंदर दी हुई है। ये क्लच वाला मशीन है। इसके अंदर क्या है कि एक सिस्टम ये है कि क्लच आती है इसमें पूरा, जिसकी वजह देखिए ये क्लच है, और क्लच से क्या होगा कि झाड़ जो काटते हैं ना, वो झाड़ काटने के अंदर आपको अगर थोड़ी सी भी दिक्कत आएगी तो जैसे आपके हाथ में से क्लच छूट जाएगा तो ये आपका मशीन कंप्लीट बंद हो जाएगा। क्योंकि ये इलेक्ट्रिक नहीं है, इलेक्ट्रिक होगा तो आप क्या है स्विच बंद कर देंगे। ये पेट्रोल से चलने वाला है जो अपनी ताकत खुद बनाता है, तो उसके लिए इसके अंदर सेफ्टी के लिए ज्यादा डिटेल दी हुई है। तो ये क्लच वाला मशीन है, ये मैं आपको डिटेल वाइज बताता हूँ। अभी इसके क्लच को पूरा मैं साइड पे रख देता हूँ। मशीन के अंदर आपको 22 इंची का चेन मिलेगा। इसके टूल्स वगैरह, इसमें टूल्स भी ज्यादा है क्योंकि मशीन बड़ा है। इसके अंदर पूरा एक इंजन है, टूल किट यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके जो कवर को मैं निकालता हूँ, साइड पे रखता हूँ यहाँ पर।
वाह लाल।
और यहाँ पर रेड कलर का हमारे पास बहुत ही भयंकर सा CHAIN SAW सामने आ रहा है, ये पूरा देख सकते हैं आप। और ये इसका क्या है भाइयों, ये इसका पेट्रोल डालने के लिए इसका कैन है, जिससे कि क्या होगा कि हम पेट्रोल डाल सकते हैं।
अच्छा, ऑयल का भी दिया है अलग से इंडिकेटर।
इसमें ऑयल दिया हुआ है, कंप्लीट सारा सामान इसमें आ चुका है।
वाह, हाय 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 हाय।
बहुत ही बढ़िया मशीन है ये दोस्तों। ये पेट्रोल से चलने वाला प्रो कट का CHAIN SAW है, जिसके अंदर यहां से हमारा देख सकते हैं, यहां पर डिटेल में आपको बता देता हूं, देख सकते हैं आप। यहाँ से इसका फिल्टर वगैरह ऑपरेट होगा। ये इसका इंजन का सेक्शन है। यहाँ से इसको चौक है जिससे ये मशीन बंद होगा, चालू होगा, और यहाँ से ये एयर भी लेगा और आगे का प्रोसेस चालू होगा। अगर स्पार्क प्लग में कोई प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पर इसका स्पार्क प्लग दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। यहाँ पर पूरा एक छोटा सा लूना, जो एकदम छोटी गाड़ी आती है ना, उसका इंजन ही पूरा इसके अंदर फिट कर दिया है। यहाँ पर इसका स्पार्क प्लग है, ये भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको कॉम्पैक्ट तरीके से बनाया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको यूज करने में। फिटिंग हो गया ये ऐसे, और जैसे हमारी फोर व्हील होती है वैसे ही इसको हम फिटिंग कर देंगे उसका कवर। यहाँ पर इसका अलग से सेफ्टी स्विच दिया हुआ है, जब भी आप इस सेफ्टी स्विच को प्रेस करेंगे उसके बाद ही ये मशीन चलेगा। मशीन को बंद करने के लिए आपको चौक का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ऑन ऑफ करने के लिए आपको यहाँ पर स्विच दी गई हुई है। यहाँ से जैसे आप इसको नीचे करेंगे तो ये मशीन स्टॉप हो जाएगा, ऊपर करेंगे तो ये मशीन ऑपरेटिंग सिस्टम में चालू रहेगा। और ये रहा इसका चौक। इसके क्या होगा कि मशीन को आपको पहले खींच के चालू कर लेना है, जैसे ही मशीन चालू होगा आपको इसको बंद कर देना है। यहाँ पर इसका ऑयल डालने के लिए आपको कैप दिया हुआ है, यहाँ से आप पूरा ऑयल भर सकते हैं। नहीं, ये पेट्रोल का ये वाल है, यहाँ से आप पेट्रोल भर सकते हैं। ये जो पेट्रोल है आपको, ये वाला पेट्रोल। अब आप बोलेंगे कि ये दो अलग अलग क्यों दिया हुआ है, तो दोस्तों ये टू स्ट्रोक इंजन है। इसके अंदर क्या होता है कि आपको 80% के करीब आपको ऑयल डालना रहता है, 20% के करीब आपको ऑयल डालना रहता है और 80% के करीब आपको पेट्रोल रखना रहता है। तो इतना आप 80% पेट्रोल भरवा लेंगे और यहाँ पे इतना सा आपको ऑयल डाल लेना है। टूटी ऑयल आता है मार्केट में, आपको पेट्रोल पंप पे मिल जाएगा। दोनों को आप डाल देंगे इसके अंदर और इसको ऐसे करके हिलाएंगे तो ये अपने आप दोनों मिक्स हो जाएंगे। ये नीचे से मिक्स नहीं होंगे, आप इसको जैसे ऊपर करेंगे तो ये पूरा ऑयल यहाँ से नीचे आ जाएगा और ये पेट्रोल के अंदर पूरा मिक्स हो जाएगा। यहाँ से हम पेट्रोल को डाल देंगे, पूरा गास्केट वाला है, यहाँ से पेट्रोल लीकेज नहीं होगा। और ये हमारा खींचने वाला है जिससे हम इसको खींचेंगे। यहाँ पे पैर रखना रहता है, पैर रख के आप इसको खींचेंगे तो ये पूरा मशीन चालू हो जाएगा। इसको फिटिंग करने के लिए यहाँ से इसका एयर निकलेगा, जो इसका साइलेंसर है वो यहाँ पर है आगे की तरफ, और ये जो क्लच है ये आपका यहाँ पर लग जाएगा क्लच, और ये पूरे हिस्से को ये कवर कर लेगा। देखिए इस तरीके से ये पूरा मशीन लग जाएगा। इसका आगे का मैं कवर भी आपको बता देता हूँ।
तो जैसे कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था, हमारे पास आज 3 प्रोडक्ट होने वाले हैं और 3 प्रोडक्ट का हम आज ओपनिंग करने वाले हैं। उसी की रेंज में हमारे पास 58 सीसी का ये प्रो कट का CHAIN SAW है पूरा। ये इसका कैटलॉग आ गया, इसका हैंडल आ गया और ये सब हैवी मॉडल है भाई। भाई ये देख लो आप, इसके अंदर ब्रेक वगैरह सारी चीज इसके अंदर दी हुई है। ये क्लच वाला मशीन है। इसके अंदर क्या है कि एक सिस्टम ये है कि क्लच आती है इसमें पूरा, जिसकी वजह देखिए ये क्लच है और क्लच से क्या होगा कि झाड़ जो काटते हैं ना, वो झाड़ काटने के अंदर आपको अगर थोड़ी सी भी दिक्कत आएगी तो जैसे आपके हाथ में से क्लच छूट जाएगा तो ये आपका मशीन कंप्लीट बंद हो जाएगा। क्योंकि ये इलेक्ट्रिक नहीं है। इलेक्ट्रिक होगा तो आप क्या है स्विच बंद कर देंगे। ये पेट्रोल से चलने वाला है जो अपनी ताकत खुद बनाता है, तो उसके लिए इसके अंदर सेफ्टी के लिए ज्यादा डिटेल दी हुई है। तो ये क्लच वाला मशीन है, ये मैं आपको डिटेल वाइज बताता हूँ। अभी इसके क्लच को पूरा मैं साइड पे रख देता हूँ। मशीन के अंदर आपको 22 इंची का चेन मिलेगा। इसके टूल्स वगैरह, इसमें टूल्स भी ज्यादा है क्योंकि मशीन बड़ा है। इसके अंदर पूरा एक इंजन है, टूल किट यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके जो कवर को मैं निकालता हूँ, साइड पे रखता हूँ यहाँ पर।
वाह, लाल।
और यहाँ पर रेड कलर का हमारे पास बहुत ही भयंकर सा CHAIN SAW सामने आ रहा है, ये पूरा देख सकते हैं आप। और ये इसका क्या है भाइयों, ये इसका पेट्रोल डालने के लिए इसका कैन है, जिससे कि क्या होगा कि हम पेट्रोल डाल सकते हैं।
अच्छा, ऑयल का भी दिया है अलग से इंडिकेटर।
इसमें ऑयल दिया हुआ है, कंप्लीट सारा सामान इसमें आ चुका है।
वाह, हाय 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 हाय।
बहुत ही बढ़िया मशीन है ये दोस्तों। ये पेट्रोल से चलने वाला प्रो कट का CHAIN SAW है, जिसके अंदर यहां से हमारा देख सकते हैं, यहां पर डिटेल में आपको बता देता हूं, देख सकते हैं आप। यहां से इसका फिल्टर वगैरह ऑपरेट होगा। ये इसका इंजन का सेक्शन है। यहाँ से इसको चौक है जिससे ये मशीन बंद होगा, चालू होगा, और यहाँ से ये एयर भी लेगा और आगे का प्रोसेस चालू होगा। अगर स्पार्क प्लग में कोई प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पर इसका स्पार्क प्लग दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। यहाँ पर पूरा एक छोटा सा लूना, जो एकदम छोटी गाड़ी आती है ना, उसका इंजन ही पूरा इसके अंदर फिट कर दिया है। यहाँ पर इसका स्पार्क प्लग है, ये भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको कॉम्पैक्ट तरीके से बनाया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको यूज करने में। फिटिंग हो गया ये ऐसे, और जैसे हमारी फोर व्हील होती है वैसे ही इसको हम फिटिंग कर देंगे उसका कवर।
यहाँ पर इसका अलग से सेफ्टी स्विच दिया हुआ है। जब भी आप इस सेफ्टी स्विच को प्रेस करेंगे उसके बाद ही ये मशीन चलेगा। मशीन को बंद करने के लिए आपको चौक का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ऑन ऑफ करने के लिए आपको यहाँ पर स्विच दी गई हुई है। यहाँ से जैसे आप इसको नीचे करेंगे तो ये मशीन स्टॉप हो जाएगा, ऊपर करेंगे तो ये मशीन ऑपरेटिंग सिस्टम में चालू रहेगा। और ये रहा इसका चौक। इसके क्या होगा कि मशीन को आपको पहले खींच के चालू कर लेना है, जैसे ही मशीन चालू होगा आपको इसको बंद कर देना है। यहाँ पर इसका ऑयल डालने के लिए आपको कैप दिया हुआ है, यहाँ से आप पूरा ऑयल भर सकते हैं। नहीं, ये पेट्रोल का ये वाल है, यहाँ से आप पेट्रोल भर सकते हैं। ये जो पेट्रोल है आपको ये वाला पेट्रोल। अब आप बोलेंगे कि ये दो अलग अलग क्यों दिया हुआ है, तो दोस्तों ये 2 स्ट्रोक इंजन है। इसके अंदर क्या होता है कि आपको 80% के करीब आपको ऑयल डालना रहता है, 20% के करीब आपको ऑयल डालना रहता है और 80% के करीब आपको पेट्रोल रखना रहता है। तो इतना आप 80% पेट्रोल भरवा लेंगे और यहाँ पे इतना सा आपको ऑयल डाल लेना है। टूटी ऑयल आता है मार्केट में, आपको पेट्रोल पंप पे मिल जाएगा। दोनों को आप डाल देंगे इसके अंदर और इसको ऐसे करके हिलाएंगे तो ये अपने आप दोनों मिक्स हो जाएंगे। ये नीचे से मिक्स नहीं होंगे, आप इसको जैसे ऊपर करेंगे तो ये पूरा ऑयल यहाँ से नीचे आ जाएगा और ये पेट्रोल के अंदर पूरा मिक्स हो जाएगा। यहाँ से हम पेट्रोल को डाल देंगे, पूरा गास्केट वाला है, यहाँ से पेट्रोल लीकेज नहीं होगा। और ये हमारा खींचने वाला है जिससे हम इसको खींचेंगे। यहाँ पे पैर रखना रहता है, पैर रख के आप इसको खींचेंगे तो ये पूरा मशीन चालू हो जाएगा। इसको फिटिंग करने के लिए यहाँ से इसका एयर निकलेगा, जो इसका साइलेंसर है वो यहाँ पर है आगे की तरफ, और ये जो क्लच है ये आपका यहाँ पर लग जाएगा क्लच, और ये पूरे हिस्से को ये कवर कर लेगा। देखिए इस तरीके से ये पूरा मशीन लग जाएगा। इसका आगे का मैं कवर भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों आप देख रहे होंगे कि मैंने पूरा मशीन बता दिया, मगर मैंने आगे का इसका जो जिसमें चेन फिटिंग होगा, जिसमें चेन फिटिंग होगी वो मैंने अभी तक आगे आपको नहीं बताया है। तो ये रहा हमारे पास इसका चेन फिटिंग करने वाला पूरा आगे का, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है 22 इंच, 20 इंच, 18 इंच, 16 इंच। अब मैं आपको एक बात बता दूं, 16 इंच का मैं यहाँ पर 12 इंच का है ये हमारे पास, ये 12 इंच वाला है, और ये जो हमारे पास है ये 16 इंची का है, और सबसे बड़ा 22 इंच का आता है। इससे बड़ा मार्केट में आपको नहीं मिलेगा, मिलता भी है 30 इंच का भी मिलता है, 32 का भी मिलता है, मगर वो आपको ऑपरेट नहीं हो पाएगा। हमारे एरिया के अंदर और हिंदुस्तान के अंदर ज्यादातर बड़े में बड़ा 22 इंची का ही चलता है। तो ये मैं आपको एक बार खोल के बता देता हूँ, बहुत ही बड़ा है ये, देख सकते हैं आप, पूरा कवर दिया हुआ है 22 इंच। और मैं आपको एक बार इससे मिला के बता दूं, आपको आइडिया आ जाएगा कितना फर्क है इसके अंदर। तो ये आपको 12 इंच का मिल रहा है और ये आपको मिल जाएगा 22 इंच का।
ये यहाँ पर आगे फिटिंग हो जाएगा इस तरीके से और ये पूरा आपका पेट्रोल CHAIN SAW यहाँ पर ऑपरेट होगा। जैसे कि मैं आपको बताया ये पूरा क्लच ऑपरेटेड है, तो ये क्लच से यहाँ पर आपको ब्रेक भी लग जाएगा और ये वाला मशीन आपका यहाँ पर फिट हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको बनाया हुआ है और मेंटेनेंस भी इसका बहुत कम आता है। उठाने के लिए आपको ये पूरा आर्म दिया हुआ है, हैंडल दिया हुआ है, जिससे आप पूरा मशीन को उठा सकते हैं, कहीं पर भी आप ले जा सकते हैं। यहाँ पर प्रो कॉट की ब्रांडिंग की हुई है और यहाँ पर 110 LBS की इसकी जो पावर है वो बताई हुई है और जो मशीन है वो 58 cc का ये पूरा मशीन आपको पड़ जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से तीनों तीन मशीन मैंने आपको बता दी है। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस मशीन में से आपको कोई सा भी मशीन चाहिए और मार्केट में अगर आपको कोई सा भी मशीन आपने देखा हो तो वो फोटो पाड़ के भी हमारे मोबाइल नंबर के ऊपर आप सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। KING TOOLS SURAT के ऊपर आपको ये सारे प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ, आपको एक एक मशीन उठा के उसका प्रोडक्ट और उसका जो रेट है वो मैं आपको बताता हूँ। और रेट के अंदर क्या है कि मॉडल के आगे पीछे होने के वजह से रेट आगे पीछे हो सकता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये 58 सीसी का है, अगर इसके अंदर 62 सीसी का मशीन आएगा जो 4 से 5 सीसी बढ़ जाता है तो उसके अंदर कोई भी प्राइस का वेरिएशन आ सकता है। हमारे बहुत से व्यूअर्स ऐसा कहते हैं कि भाई आपके यहाँ जो प्राइस बताया हुआ है उसके अंदर और वहां पर जब हम कांटेक्ट करते हैं तो उसके अंदर फर्क आता है। तो दोस्तों उसके लिए मैं माफी चाहता हूं, मगर आपको एक क्लियरिफिकेशन बता दूं कि इसके अंदर क्या एक मॉडल नहीं आता, पर्टिकुलर हर प्रोडक्ट के अंदर बहुत अलग अलग प्रकार के मॉडल आते हैं, तो वो मॉडल के फर्क के लिए भी कभी कभी ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। तो ये देख पा रहे हैं ये जो मशीन है प्रो कट का हमारे पास हीरो कंपनी का, इसका मैं प्राइस ऊपर डाल रहा हूं, आप देख पा रहे होंगे, और डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका प्राइस लिख दूंगा। ये आपको KING TOOLS SURAT के ऊपर मिल जाएगा। उसके बाद आता है हमारा मकुटी का इलेक्ट्रिक CHAIN SAW, 2200 what का ये पूरा CHAIN SAW है। इसका भी प्राइस मैं आपको ऊपर डाल रहा हूं, वहां पर जाके आप चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन के अंदर आप जाके चेक कर सकते हैं। KING TOOLS SURAT के ऊपर ये मिल जाएगा आपको। उसके बाद हमारा आता है बैटरी ऑपरेटेड CHAIN SAW, ये भी आपको KING TOOLS SURAT के ऊपर और वेबसाइट का लिंक भी है मैं आपको डाल रहा हूं। इसका प्राइस मैं आपको ऊपर बता रहा हूं, वहां पर भी जाके आप चेक कर सकते हैं और वेबसाइट पे भी जाके आप पूरा डिटेल वाइज आप, और हमारे सारे प्रोडक्ट आपको स्पेशल टूल के प्रोडक्ट, बैटरी ऑपरेटेड टूल के प्रोडक्ट, न्यूमेटिक प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट आपको पीछे देख पा रहे हैं और आपने अभी तक हमारे वीडियोस में देखे हैं, वो सारे प्रोडक्ट आपको KING TOOLS SURAT के ऊपर मिल जाएंगे और वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे। अभी तक जिन व्यूअर्स ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो खास करके हमारे नए व्यूअर्स है, जो अभी अभी हमारे चैनल पे नए आए हैं, पहला वीडियो देख रहे हैं या दूसरा वीडियो देख रहे हैं, उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। 10 लाख सब्सक्राइबर को हमको पूरा करना है, उसमें आप हमें सपोर्ट करें। और अगर आप ज़्यादा कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो जो स्पेशल thanks का हमारा बटन है उस पर भी जाके आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए शुरू आज का जो हमारा वीडियो है उसको समाप्त करते हैं। धन्यवाद।